दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से। जहां दोस्तों, Bollywood के खिलाड़ी Akshay kumar की फ़िल्म Good Newz ने बॉक्स ऑफिस पर धूम मचा कर रख दी है और इस फ़िल्म को लेकर दर्शकों में जो दीवानगी है वो काफ़ी हद तक देखी जा रही है और इसलिए इस फ़िल्म की कमाई में रोजाना बढ़ोतरी दर्ज हो रही है। Comedy और इमोशन से भरपूर ये फ़िल्म दर्शकों का भरपूर मनोरंजन कर रही है और Akshay kumar की ये फ़िल्म बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर साबित हो चुकी है और ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर की तरफ बढ़ चुकी है। Akshay kumar के साथ करीना कपूर, दिलजीत दोसंझा और कियारा आडवाणी भी इस फ़िल्म में मुख्य किरदारों में नजर आए थे और इंडिया में ये फ़िल्म तकरीबन इकतीस सौ स्क्रीन पर रिलीज हुई थी। और आज हम आपको बताने वाले हैं उस बड़े रिकॉर्ड के बारे में जिस मुकाम को सिर्फ Akshay kumar ने हासिल किया है, इससे पहले इस मुकाम को कोई भी हासिल नहीं कर पाया। Bollywood का सबसे बड़ा रिकॉर्ड अक्षय के नाम हो चुका है। तो दोस्तों, अगर बात करें फ़िल्म के Box Office Collection की, तो बॉक्स ऑफिस पर तो फ़िल्म ने धमाल मचा दिया है। अब हम यहाँ पे बताते हैं आपको कि Akshay kumar ने कौन सा बड़ा रिकॉर्ड बना दिया। सबसे पहली बात, जब फ़िल्म रिलीज हुई थी दबंग थ्री, तो दबंग थ्री ने अपने पहले दिन 24 करोड़ 50 लाख रुपए की ओपनिंग की थी। अगर बात करें Good Newz की, तो Good Newz ने कमाए थे 17 करोड़ छप्पन लाख रुपए। अब यहाँ पे सैटरडे को यानी कि दूसरे दिन Akshay kumar की फ़िल्म Good Newz ने 21 करोड़ अठहत्तर लाख रुपए की कमाई की थी, तो वहीं सलमान खान की फ़िल्म ने 23 करोड़ पिछहत्तर लाख रुपए की कमाई की थी अपने दूसरे दिन। अब कुल मिलाकर छठवें दिन Akshay kumar की फ़िल्म ने कमाए 22 करोड़ 50 लाख रुपए और छठवें दिन सलमान खान की दबंग थ्री ने कमाए थे 15 करोड़ उनतालीस लाख रुपए। यानी कि कुल मिलाकर total box office collection Good Newz का रहा 117 करोड़ छह दिनों का और दबंग थ्री का रहा तकरीबन 114 करोड़। तो यहां पर Akshay kumar की फ़िल्म तीन करोड़ ज्यादा कमा चुकी है, यानी कि सलमान खान की इतनी बड़ी स्टारडम थी, सलमान खान की फिल्में बॉक्स ऑफिस पर सलमान खान के नाम से ही हिट हो जाती थी। लेकिन अभी अगर स्टारडम की बात करें तो यहाँ पे सिर्फ छह दिनों में Akshay kumar की फ़िल्म Good Newz ने दबंग थ्री को पीछे कर दिया है। तो इससे पता चलता है कि किसकी स्टारडम में आज ज्यादा दम है। दोस्तों, आपको क्या लगता है कमेंट में जरूर बताइएगा।